दोस्तों नमस्कार। लगातार हमारे व्यूअर्स की डिमांड आ रही थी कि पार्वोवायरस का हम घर पे कैसे ट्रीटमेंट करें, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसा ट्रीटमेंट बताने वाला हूं जो कि अगर आपका dog या puppy पार्वो से ग्रसित हो गया है और मान लीजिए आपके पास पशु चिकित्सक की सुविधाएं नहीं है, अगर सुविधाएं हैं तो हमें लेना ही है क्योंकि ये एक बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बीमारी है डॉग्स के लिए, तो पशु चिकित्सक को जल्द दिखाना है। लेकिन कई बार ऐसी स्थिति आ जाती है कि हम पशु चिकित्सक के पास जा नहीं पाते हैं या उपलब्ध वो नहीं हो पाते हैं। उस समय हम क्या करते हैं कि यूं ही ऊपर वाले के भरोसे अपने puppy या dog को छोड़ देते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। अगर पशु चिकित्सक की सुविधाएं नहीं मिल रही है तो आपको घर पे ट्रीटमेंट करना है, लेकिन उस बेजुबान की जान हमें बचानी है। देखिए उसके लिए करना क्या है। इसमें क्या होता है कि ये एक वायरल डिजीज़ है और वायरल डिजीज़ जो भी होती है उनका कोई फिक्स ट्रीटमेंट नहीं होता कि भाई ये दवा दे दो बिल्कुल ठीक हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होता। वायरल डिजीज़ का तो सिर्फ बचाव ही उपचार है। बचाव मतलब उसका टीका लगाना यानी वैक्सीनेशन करवाना। वैक्सीनेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये हम हर वीडियो में बताते हैं। और वैक्सीनेशन के लिए हमने अलग से वीडियोस भी तैयार कर रखे हैं, puppy स्टेज में कौन सी लगानी है, बड़े जो dog हैं उनको कौन सी लगानी है, यानी सारी बातें उसमें डिटेल से मेडिसिन नाम सहित बताए हुए हैं। वो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो बचाव के लिए आप वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। कई बार वैक्सीन फेलियर हो जाता है, वो किस वजह से होता है? हम कोल्ड चेन मेंटेन नहीं रखते, इंजेक्शन जब लेके आते हैं तो उसकी वजह से वैक्सीन फेलियर हो जाता है, तो पार्वो हो सकता है। या अभी बहुत ज़्यादा चल रहा है चारों तरफ, स्ट्रीट dog में भी बहुत ज़्यादा पार्वो के सिम्टम्स हैं। तो हमें घर पे क्या इलाज करना है? घर पे इलाज करने के लिए हमें विशेष तौर से तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। पहली चीज़ है घरेलू हमें नुस्खा बनाना है। दूसरी चीज़ है हमें एक ऐसी दवा देनी है जो उसके दर्द को, बुखार को रोक सके। और तीसरी ऐसी चीज़ है जो उसके अंदर इन्फेक्शन हुआ है, यानी कि वायरल जो भी इन्फेक्शन होते हैं उनमें साथ साथ में बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी पनप जाते हैं, जिसकी वजह से बना dog है वो ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। तो उसके लिए हमें कुछ इन्फेक्शियस डिजीज़ यानी इन्फेक्शियस प्रॉब्लम को रोकने वाली जो दवा है वो भी हमें देनी है। तो इतना ये सारा ट्रीटमेंट आज मैं आपको विस्तार से समझाने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक अनुरोध करना चाह रहा हूं कि अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं देख रहा हूं लगातार जो अनसब्सक्राइबर जो देख रहे हैं वो संख्या ज़्यादा है, सब्सक्राइबर्स की कम है। तो आप प्लीज़ जो भी देख रहे हैं, अगर आपको हमारी जानकारियाँ पसंद आती है तो आप हमें लाइक भी कर सकते हैं, ये शेयर भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब तो करना ही है। तो देखिए, जो शुरुआत करते हैं देसी नुस्खे से, तो देसी नुस्खे में जो प्रथम चीज़ हमें लेनी है वो है शहद। शहद एनर्जी का भी बहुत अच्छा सोर्स है, उल्टी में भी बहुत अच्छा काम करेगा। तो शहद हमें एक चम्मच लेना है। ये मैं जो आपको डोज बता रहा हूँ, एक समय की डोज बता रहा हूँ, हमें सुबह और शाम दोनों समय देना है। और हमारे dog या puppy का वजन 10 किलो है तो उसे हम ये जो डोज है वो दे सकते हैं। अगर मान लीजिए वजन कम है तो हम इस डोज की मात्रा जो है वो कम कर देंगे, ज़्यादा है तो बढ़ा देंगे। तो देखिए शहद हमें लेना है एक चम्मच, उसमें चार पांच बूंदे नींबू के रस की डालनी है, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ में हमें लेना है एक इलायची। एक इलायची को हम अच्छी तरीके से कूट लेंगे, उसका पाउडर बना लेंगे। मतलब इलायची का छिलका पहले अलग कर लेंगे, फिर जो काले काले दाने उसके रहते हैं उन दानों को हम पीस करके पाउडर बना लेंगे। और इन तीनों का मिक्सअप, शहद, नींबू और इलायची, इन तीनों का मिक्सअप हम हमारे dog को देंगे। ये एक समय की खुराक हो गई, लेकिन इतने में काम नहीं चलेगा। ये जो फॉर्मूला मैंने बताया है वो उल्टी को रोकेगा, प्लस जो पेट में स्टोमक प्रॉब्लम्स हुई है वो दूर करेगा। लेकिन इसके अलावा दर्द, सूजन, बुखार के लिए हमें मार्केट में एक सिरप मिलती है जिसका नाम है मेलोक्सिकाम। मेलोक्सिकाम प्लेन सिरप लानी है, ये ध्यान रखना। मेलोक्सिकाम के साथ कोई भी अन्य साल्ट मिला हुआ नहीं होना चाहिए। मेलोक्सिकाम की प्लेन सिरप मार्केट में कई कंपनियों की मिलती है और हमें वेटनरी की नहीं मिल रही है कोई बात नहीं, ह्यूमन वाली ला सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन मेडिकल सभी जगह है, आपको आराम से मिल जाएगा। तो मेलोक्सिकाम प्लेन की हमें सिरप लेके आनी है और इसके साथ जो दूसरी सिरप हमें लेके आनी है वो है ऑफ्लोक्सासिन और ओरिंडाजोल की। ये ऑफ्लोक्सासिन और ओरिंडाजोल जो आप ये नाम देख रहे हैं, ये साल्ट का नाम है। इस साल्ट की भी कोई सी भी सिरप आप ला सकते हैं। सिरप फॉर्म थोड़ा dog में अच्छा रिजल्ट देती है, इनकी टेबलेट भी आती है, तो अगर सिरप नहीं मिले तो टेबलेट भी ला सकते हैं, लेकिन सिरप का जो रिजल्ट है वो बहुत ही शानदार है। यानी हमें सिरप फॉर्म यूज करनी है। मेलोक्सिकाम चार एम एल लेना है और ये जो ऑफ्लोक्सिन ऑर्निडाजोल की सिरप बताई है मैंने वो भी चार एम एल लेना है। और पहले जो हमने आपको नुस्खा बताया था वो नुस्खा लेना है। यानी एक समय की ये खुराक हो गई है और एक समय आपको अपने dog को देना है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा अगर आप बदलाव करना चाहें तो जो नुस्खा है वो एक डेढ़ घंटा पहले दे दें, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, बहुत ज़्यादा उल्टी होती है। dog कुछ भी खाता है, खाता तो है ही नहीं खैर, लेकिन पानी भी अगर पीता है तो तुरंत उल्टी कर देता है। यानी पेट में जो भी चीज़ जाएगी तुरंत वो बाहर निकाल देगा। इसलिए पहले हम शहद, नींबू और इलायची वाला जो फॉर्मूला है उसको दे देंगे। वो क्या करेगा, वो पेट को सही करेगा, उल्टी को रोकेगा, तो उल्टी नहीं होगी। उसके एक डेढ़ घंटा बाद अगर हम ये सिरप देंगे मेलोक्सिकाम चार एम एल और ऑफ्लॉक्सिन ऑर्निडाजोल चार एम एल, दोनों को मिला करके आठ एम एल हो गया और आठ एम एल हम दे देंगे वो नुस्खा देने के एक घंटे बाद। ये बहुत ही शानदार रहेगा। सुबह भी हमें देना है और शाम को भी हमें देना है, यानी ये डोज सुबह शाम हम दे सकते हैं जब तक हमारे पास पशु चिकित्सक की व्यवस्था नहीं होती। उसके बाद एक ड्रॉप आती है, पार्वो ड्रॉप के नाम से मार्केट में कई ड्रॉप्स मिलती है। मैं तो ये कहता हूं कि जब पार्वो आप सुनते हैं कि फलां dog में हो गया, उसमें हो गया, तो उस समय आप पार्वो ड्रॉप जो होती है वो ला करके अपने घर पे रख लें, और अगर थोड़ी बहुत भी आपको शिकायत लग रही है तो पार्वो ड्रॉप्स जो है वो अपने dog को या puppy को दें। अलग अलग कंपनी की अलग अलग ड्रॉप्स आती हैं, कई मार्केट में फेमस ड्रॉप्स हैं, उनमें से कोई सी भी आप मंगवा लें और वो ड्रॉप जो मात्रा उस पर लिखी हुई है, इसमें क्या होता है कि वजन के हिसाब से मात्राएं डिसाइड होती है और हर कंपनी की अलग अलग हो सकती है, उस पर आपको लिखी हुई मिल जाएगी। तो जो मात्राएं लिखी हुई है वो मात्रा हमें अपने dog को, अपने puppy को देना है, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा पार्वोवायरस अगर हुआ है तो कुछ भी खाएगा तो उल्टी कर देगा, तो हमें कुछ भी खिलाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि खिलाएंगे तो तकलीफ बढ़ेगी, तो क्या मतलब फिर खिलाने का। तो यानी dog को हमें भूखा ही रखना है। जो हमने शहद वगैरह दिया था उसे थोड़ी बहुत उसे एनर्जी रहेगी। इसके अलावा मार्केट में ओ आर एस या इलेक्ट्रोल के नाम से कई एनर्जी पाउडर मिलते हैं, उनमें से कोई सा भी जो डिहाइड्रेशन को रोक सके, क्योंकि इसमें डिहाइड्रेशन होगा, पानी की कमी होगी, तो उसे रोकने के लिए जो इलेक्ट्रोल पाउडर आते हैं वो हमें मार्केट में लाने हैं। और हर पाउच जितनी भी मात्रा में आता है उसके लिए उसे क्या करना पड़ता है, एक लीटर पानी अच्छी तरीके से बॉइल्ड करना है, फिर उसे वापस ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद उसमें वो इलेक्ट्रोल का पाउच डाल देंगे, हिला देंगे और उसी पानी को हम पूरे दिन में उसे पिलाते रहेंगे। दो दिन तक इसे हम रख सकते हैं और कंटिन्यूअसली उस पानी को पिलाते रहेंगे। आपको लग रहा है कि हमारे dog में कुछ सुधार हुआ है, कुछ ठीक होने लगा है, तो उसके बाद हम पेट ओनर्स हैं तो हमारा भी दिल करेगा कि इसे कुछ खिलाएं। तो ठीक होने के बाद जो ही हमें लगता है कुछ ठीक हो रहा है और कुछ खिलाना है टेस्टिंग के लिए कि ये उल्टी करता है नहीं करता है, उस स्थिति में आपको रसगुल्ला जो कि मार्केट में मिलता है, मिठाई है एक प्रकार की, ये मिठाई आपको लानी है और उसमें से कंप्लीट रस निकाल देना, यानी मीठापन एक परसेंट भी उसमें नहीं रहना चाहिए। गर्म पानी किया, गर्म पानी में उसे डुबोया, वापस निचो लिया, अलग कर दिया, उसके बाद और डुबोया, निचो दिया, अलग कर दिया। तो वो जो रसगुल्ला है, एक रसगुल्ला एट ए टाइम आप खिलाएं, अगर वो डाइजेस्ट कर पाता है, यानी वो उल्टी नहीं करता है, तो आप एक रसगुल्ला और खिला दें। तो इस प्रकार से हम अपने dog का जो पार्वोवायरस, जो कि एक तरह की लीथल बीमारी है, उसका घर पे इलाज कर सकते हैं। लेकिन विश्वास नहीं करना है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या होता है कि फ्लूइड लॉस बहुत ज़्यादा होता है, यानी डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा होता है। सिर्फ इलेक्ट्रॉल पाउडर इसकी पूर्ति नहीं कर पाएगा। इलेक्ट्रॉल देंगे तो कई बार उल्टी भी कर देता है, तो ये भी प्रॉब्लम रहती है। तो उस कंडीशन में हमें नज़दीकी वेट की सलाह लेनी है और कंटिन्यूअसली उसे ड्रिप चढ़ाना है। ड्रिप में कौन-कौन से इंजेक्शन लगाने चाहिए, कैसे पूरा ट्रीटमेंट होता है, इसके बारे में हमने एक अलग वीडियो में जानकारी दी थी। जो भी प्रैक्टिशनर भाई मेरा वीडियो देख रहे हैं वो उस वीडियो में जा करके देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो।